गर्मियाँ आ चुकी हैं और गर्मियों में फलों का राजा आम होता है। अब आम खाना किसे पसंद नहीं है और गर्मियों में तो बच्चों की छुट्टी हो जाती तो सबसे पहले जाते हैं घर में कि मम्मी हमें आम चाहिए, क्योंकि आम गर्मियों में ऐसा लगता है कि मानो कि किसी ने आत्मा तृप्त कर दी हो। अब ऐसे ही हम आपको 10 ऐसे fruits के बारे में बताने जा रहे हैं जो आप खाना तो पसंद करेंगे, लेकिन साथ ही साथ वो आपकी बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाएगा और आपको कौन-कौन सी ताकतें देगा, कौन-कौन से विटामिन्स देगा, ये हम आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे।
सबसे पहले नंबर पे आता है वाटरमेलन यानी कि तरबूज। तरबूज हर किसी को पसंद होता है और आपने भी सुना होगा कि तरबूज खाने के बाद पानी ना पिएं, क्योंकि ये खुद पानी की कमी दूर करता है। वाटरमेलन का हाई फ्लूइड कंटेंट बॉडी को कूल और हाइड्रेटेड रखता है। संतरा, संतरे में पोटेशियम मिलता है। अब गर्मी में इतना पसीना आता है जिसका कारण होता है लैक ऑफ पोटेशियम और जिसकी वजह से मांसपेशियों में अकड़न हो जाती है। और संतरे के अंदर 80% वाटर होता है जो आपकी बॉडी को हाइड्रेटेड रखता है। मैंगो, फलों का राजा कौन? आम। तो अब आम रिच इन विटामिन्स होता है, मिनरल्स, एंटीऑक्सीडेंट्स और बहुत सारे न्यूट्रिशंस होते हैं इसके अंदर। और साथ ही साथ मैग्नीशियम, मैग्नीशियस, कैल्शियम, सेलेनियम और आयरन होता है। उसके अलावा आम खाना कौन पसंद नहीं करता, क्योंकि गर्मियों का तो इंतज़ार ही इसलिए होता है ताकि हम आम खा सकें। पपीता, हर मौसम में पपीता मिलता है, लेकिन समर्स सबसे बेस्ट सीज़न होता है पपीता खाने का। इसके अंदर pro vitamin A, vitamin C, fibre और गर्मियों में अगर आप पपीता खाते हैं तो ये शरीर को ठंडक दिलाने में बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। इसके अलावा इसमें मौजूद बीटा कैरोटीन, विटामिन सी और ई शरीर को सूजन अगर कहीं होती है तो उसे कम करने में बहुत हेल्पफुल है। ब्लैकबेरीज और रसबेरी, अब ये दोनों तो देखते ही मुंह में पानी आ जाता है। और इसमें सबसे ज़्यादा फाइबर होता है, high content of nutrition and minerals, vitamin C, और जो हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है कि गर्मी के किसी भी साइड इफेक्ट से। मतलब गर्मी में अगर कोई भी, मतलब आप धूप में निकल रहे हो, गर्मी हो रही हो, तो इतने सारे न्यूट्रिएंट्स अगर आप खाएंगे तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। प्लम यानी कि आलू बुखारा, आलू बुखारा में फाइबर की अच्छी मात्रा होती है जो डाइजेशन में बहुत हेल्प करता है और साथ ही साथ विटामिन सी होता है जो इन्फेक्शियस डिसीज को कम करने में हेल्पफुल होता है। और इम्यूनिटी बढ़ाने का सबसे बढ़िया जरिया है आलू बुखारा। स्वाद का स्वाद और इम्यूनिटी की इम्यूनिटी। लीची, गर्मी में पसीना होता है और जिससे बहुत कमी हो जाती है vitamin, protein, citrus acid, fatty acids, phosphorus की, तो ये उस कमी को रोकता है और पानी की कमी तो रोकता ही है। अंजीर, अंजीर में पोटेशियम मिलता है जो गर्मी में आपका हीमोग्लोबिन बढ़ाने में बहुत यूजफुल है, क्योंकि इसके अंदर कूलिंग प्रॉपर्टीज होती है जो शरीर को ठंडा रखने और पानी की कमी को रोकने में बहुत हेल्पफुल होती है। खरबूजा, अब खरबूजा केवल समर्स में मिलता है क्योंकि इसमें ज़्यादातर पानी होता है। गर्मी के दिनों में प्यास बुझाने और शरीर में पानी की कमी को दूर करने का सबसे बढ़िया तरीका है कि आप खरबूजा खाएं और साथ ही साथ vitamin A, vitamin C, zinc और पोटेशियम इसके अंदर होता है जो बहुत सहायक है। और सबसे लास्ट आता है एप्रिकॉट्स यानी कि खुबानी। खुबानी की क्या ही आपको बात बताएं, इसके अंदर vitamin C, potassium, iron, magnesium, beta carotene और फाइबर होता है जो गर्मी के मौसम में पेट की खराबी जैसे समस्याएं दूर करता है। अब हमने आपको 10 फलों के बारे में तो बता दिया, लेकिन साथ ही साथ आपको एक और चीज़ बताएंगे कि आजकल बहुत सारे fruits में केमिकल्स आने लग गए हैं, तो आप बिना धोए कभी fruits ना खाएं। सबसे पहले धोएं तब ही fruits खाएं और साथ ही साथ अगर ताज़े fruits हों तो उन्हें ताज़ा-ताज़ा खा लीजिए। फ्रिज में अगर 6-7 दिन हो गए रखे हुए तो कोई फ़ायदा नहीं है।
तो आपने इस रिपोर्ट में जाना कि कौन से fruits आपको कौन-कौन सी इम्यूनिटी देते हैं, कौन-कौन से विटामिन देते हैं, मतलब कितने सारे मिनरल्स आपको ये fruits खा के आ सकते हैं और स्वाद का तो क्या कहना। आप जाने से पहले ये ज़रूर बताइएगा कि आपका इसमें से फेवरेट फ्रूट कौन सा है और जाने से पहले इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें।